यूट्यूब ने अपनी मनिटाइजेशन पॉलिसीज में अभी हाल ही में कुछ अपडेट किये हैं ये अपडेट हमारे लिए अच्छे हैं या बुरे आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इसी के बारे में नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सुमित चर्मा मैं एक SEO स्टेटेजिस्ट हूँ और हमारे इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि फ्यूचर में आपको डिजिटल मार्केटिंग्स रिलेटिड अपडेट मिलते रहें तो आईए हम बात करते हैं जनवरी 2020 में आई हुए इस यूट्यूब के अपडेट के बारे में इसके बारे में मैं आपको बता दूँ कि यूट्यूब ने अपनी मनिटाइजेशन स्टेंडर्स में कोई भी चेंज नहीं किया है उन्होंने अभी भी क्राइटि है में थीम आपके यूट्यूब की थीम क्या है आपने किस नीश को फोलो किया हुआ है कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपने कुछ वीडियो तो बना दिये किचन से रिलेटेड और कुछ वीडियो कर दिये टेक और कुछ वीडियो क्रिकेट अपडेट और कुछ पॉलिटिकल वीडियो जी हां दोस्तों ये है वो चीज जो की रिव्यू टीम जरूर देखेगी क्योंकि कई बार कुछ यूट्यूबर्स ऐसे भी कर रहे हैं कि वे किसी एक trending topic पर लेकर वीडियो बना देते हैं जैसे कि कोई trending political debate और उसे अपने channel पर upload कर दिया वो अकेली debate ही उनके watch time को qualify कर देती है लेकिन अगर आपके बाकी वीडियो उस से related नहीं है तो आपका channel monetize नहीं होगा तीसरी जो चीज review team देखेगी वो है आपने अभी हाल ही कौन कौन से वीडियो अपडेट किये हैं कि पिछले एक दो महिने में जो आपने वीडियो डाले हैं वे किस segment के लिए हैं और किस तरह की वीडियो हैं चोथी चीज जो आपकी check की जाएगी वो है आपका reference और आपका source code कि आपने जो भी अपने YouTube के उपर वीडियो डाला है उसे आपने कहां कहां share किया है जैसे कि Facebook, Twitter, WhatsApp और भी other social medias जी हाँ दोस्तों YouTube अपने वीडियो को बाकी social media segments के उपर promote करने की अजाज़त तो देता है लेकिन साथ ही monetization के time पर ये भी check किया जाता है कि किस segment से कितना proportion में videos का views आया पांचवी जो सबसे important चीज है वो है metadata कि आपने अपने YouTube वीडियो का SEO कैसा किया है आपने उस YouTube वीडियो का title क्या रखा है आपके title में या फिर आपकी thumbnail pick में कोई भी clickbait नहीं होना चाहिए किसी भी किसम का wrong interpret नहीं होना चाहिए आपकी जो YouTube की guidelines है उन्हें अच्छे तरीके से follow होना चाहिए इन 5 guidelines को आप ध्यान से देखिए और अगर आप चाहते हैं इसका print out लेना तो उसको भी मैंने नीचे description box के अंदर उसका link दे दिया है आप वहां से उस link पर जाकर इसे पढ़ सकते हैं और आप अगर चाहें तो इसका print out भी ले सकते हैं अब सवाल उठता है कि ये update आपके लिए अच्छा है या बुरा तो मैं यही कहूंगा कि YouTube अब समझदार हो गया है ये एक तरीके से alarming call है या एक warning उन YouTubers के लिए जो कि अपने channel को monetize करने के लिए कुछ unfair means का भी सहारा लेते हैं जैसे कि clickbait कुछ भी ऐसा trending topic लेकर उसके उपर वीडियो बना देना और बाद में उस वीडियो को private कर देना इससे आपका channel पहले monetize हो जाता था लेकिन अब according to the new guidelines आपका channel monetize नहीं होगा तो नई YouTubers के लिए या फिर ऐसे YouTuber जो 1000 subscribers और 4000 hours के आसपास हैं उनके लिए मैं यही advice करूंगा आप अपने niche को follow करते रहें और आप PPC को follow करते रहें plan, program and consistency जिस consistency के साथ आप videos डाल रहे हैं और एक content deliver कर रहे हैं unique content उसी frequency के साथ आप videos डालते रहें with full community guidelines तो आपका channel monetize हो जाएगा केवल एक चीज़ आपने ध्यान में रखनी है वो है patience और इन videos में काफी energy और काफी efforts लगता है तभी हम ऐसा versatile content आपको deliver कर पाते हैं तो हमारे इस video को like करें और इस channel को subscribe करें ताकि future में आपको digital marketing related updates मिलते रहें इस video को ज़्यादा से ज़्यादा अपने friends और relatives में share करें हमारा ये प्रियास कैसा लगा इसे नीचे comment box में जरूर डालें हम future में भी ऐसे ही videos को लेकर आते रहेंगे अन तक हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद शुक्रिया हुआ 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 हा वश्याद son Your だ Sãoille but at the only log picture is wrists and face andуем, all night in the vg Linke can apartment, around aächst station with Alumin разные